Hey everyone, welcome to a brand new video of Hindi Tech Tutorials आज इस वीडियो में मैं एक announcement करने जा रहा हूँ and that is, we are starting graphic designing series तो सबसे पहले question यह आता है कि graphic designing होता क्या है तो for those of you who don't know what is graphic designing तो आप जो भी चीजे देखते हो आजकल चाहे वो आपका newspaper हो गया हो आपके social media पे post हो गया हो आपके newspaper के advertisement हो गया हो book का design हो गया हो आपके logos हो गया हो brochures हो गया हो business cards हो गया हो यह सारी चीजे graphic designer create करता है ठीक है? तो अगर आप graphic designer है तो आप यह सारी चीजे create कर पाएंगे अब बात यह पे आती है कि graphic designer हम क्यों बने तो यह graphic designer की बहुत demand है और अगर आपको graphic designing आती है तो आप बहुत सारी चीजे कर सकते हो ठीक है? अब यहाँ पर मुझे graphic designing आती है because मैंने जब web development सीखा था साथी में मैंने graphic designing भी सीखा था और वहाँ से मुझे यह knowledge गेन हुई अब as a professional web developer मुझे इतना काम नहीं पड़ता है graphic designing का क्योंकि मैं mainly graphic web development में काम करता हूँ but यह additional skill अगर आपके पास है तो आप इससे कुछ चीजे कर सकते हो example के लिए कि जो मैं मेरे आप thumbnail लेखते हूँ अगर आपको thumbnail पसंद आते हैं तो वो सारे thumbnail में खुद ही create करता हूँ तो because of graphic designing मुझे idea है कि कैसे tools को use करना है और इन चीजों को create करना है तो मैं उसे create कर पा रहा हूँ तो अगर आप graphic designing सीख जाते हैं तो आप किसी भी company में job कर सकते हैं अगर आपको graphic designing आती है तो already जो आपके web development के skills है उसको development के साथ web designing भी कर सकते हो ठीक है और graphic designing वैसे इतना difficult नहीं है but you have to practice and work hard to get the creativity out तो ऐसा नहीं है कि आपने tool सीखे और आप graphic designer बन जाओगे बट आपको उसमें काम करना पड़ेगा अपनी creativity अब यहाँ पर सवाल उटता है कि मैं यह सीरीज शुरू क्यों कर रहा हूं ठीक है और क्या YouTube पर वीडियो नहीं है ग्राफिक डिजाइनिंग के तो उसका जवाब होगा कि बहुत सारे वीडियो है ग्राफिक डिजाइनिंग के यूट्यूब पर और इस सीरीज को शुरू करने का रीजन जो है कि वेन आ सी कि बच्चे इंस्टिशन पर जाते हैं ग्राफिक डिजाइनिंग सीखने के लिए दे चार्ज देम थाउजन्स एंठाउजन्स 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 ओफ रुपीज जो कि मेरे को लगता है कि कई बहुत जादा है आप ये चीज़े ये जो टूल्स है ये जो तरीका है ग्राफिक डिजाइनिंग का वो आप सीख सकते हो और आपको इतना पे करने का जरुवत नहीं है उसके बाद यूट्यूब पे बहुत सारे टुटोरियल्स है यार बट the problem with those tutorials है वहां पे आपको दो तरह के tutorials मिलते है एक तो जो tools बताते हैं कि हाँ इस से यह होगा इस से यह होगा इस से होगा खतम उसके बाद या तो कोई बैस पे this पूरा पूरा चीज़े करके बता रहे है लेकिन तरीका नहीं बता रहे है कैसे करना है तो इन सिरीज में, इस सिरीज में मैं क्या करूंगा, आपको tools तो सिखाऊंगा ही, but last में, मैं आपको ये भी सिखाऊंगा, कि उन tools को use करके कैसे कुछ create करे, ठीक है, तो last में हम menus को design करेंगे, browsers को design करेंगे, visiting business card को design करेंगे, possible वेबसाइट को design करेंगे, है ना तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो tools हमने सीखे हैं उनको हम practically कैसे apply करें और सीखें ठीक है और एक उर रीजन ये था कि मैंने Photoshop की एक series मैं already बना चुका हूँ जो कि YouTube पे है और वो बहुत अच्छा उसका response मिला है और बहुत सारे student मुझसे request कर रहे थे कि sir please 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 आप बाकी एसे software हैं कौन से tools है जो मैं cover करने वाला हूँ तो यहां पर मैं cover करूंगा आपका Adobe Illustrator ठीक है आपका मैं tool cover करूंगा आपका CorelDraw इसके बाद हम UI UX के कुछ software हैं जैसे कि Adobe XD हो गया वो मैं cover करूंगा तो right now मैंने इनी का सोच रखा है इन तीन software को हम cover करेंगे और इन तीनों से हम कुछ कैसे create कर सकते हैं है न वो चीज़े हम समझेंगे अगर मुझे लगता है कि हां series अच्छी जा रही है people are interested then we can go more into UI UX also तो अगर आपको UI UX में interest है तो आप initially starting यहां से कर सकते हो basics यहां से सीख के then you can transition to UI UX also okay so that is something we will be covering on और this is the introduction video of the series next वाली जो वीडियो होगी वो आपकी होगी Adobe Illustrator की first video introduction video so that's it for this video अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो अगर आप interested हो इस series में और अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे वीडियो को बनाओ तो प्लीज वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलना and don't forget to follow me on Instagram at Rajdeep Dhakar that's it for this video and I will see you in next video bye-bye